मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, मन की बात ने वर्ष 2020 में अपना आधा सफर अब पूरा कर लिया है, इस दोरान हमने अनेग विश्यों पर बात की, स्वाभाविक हैं कि जो बैस्विक महामारी आई, मानव जाती पर जो संकट आया, उस पर हमारी बात्चित कुछ ज लगातार लोगों में एक विशय पर चर्चा हो रही है कि आखिर ये साल कब बितेगा, कोई किसी को फोन भी कर रहा है, तो बात्चित इसी विशय से शुरू हो रही है, ये साल जल्दी क्यों नहीं बित रहा, कोई लिख रहा है, दोस्तों से बात कर रहा है, कह रहा है कि ये साल अच्छा नहीं है कोई कह रहा है 2020 शुब नहीं है बस लोग यही चाहते हैं कि किसी भी तरह से यह साल जल्द से जल्द बित जाए साथियों कभी-कभी मैं सोचता हूं कि ऐसा क्यों हो रहा है हो सकता है ऐसी बातीज के कुछ कारण भी हो छे साथ महना पहले यह हम कहां जानते थे कि कोरोना जैसा संकट आएगा और इसके खलाफ यह लड़ाई इतनी लंबी चलेगी यह संकट तो बनाई हुआ है उपर से देश में नीत नई चुनवतियां सामने आती जा रही है अभी कुछ दिन पहले देश के पूर्वी शोर पर साइकलोन अमफान आया तो पस्षिमी शोर पर साइकलोन निसरग आया कितने ही राज्यों में हमारे किसान भाय बहन टीडी दल के हमले से परिशान है और कुछ नहीं तो देश के कही हिस्सों में छोटे छोटे भुकम रु कई एक साथ इतनी आपदाये इस स्तर की आपदाये बहुत कम ही देखने सुनने को मिलती है हाला तो ये हो गई है कि कोई छोटी छोटी घटना भी हो रही है तो लोग उन्हें भी इन चुनोतियों के साथ जोड़कर के देख रहे हैं साथियों मुश्किले आती है संकट आते हैं लेकिन सवाल यही है कि क्या इन आपदाओं की वज़र से हमें साल 2020 को खराब मान लेना चाहिए क्या पहले के 6 महने जैसे बीते उसकी वज़र से ये मान लेना कि पूरी साहली ऐसा है क्या ये सोचना सही है जी नहीं मेरे पहले देशवासियों बिलकुल नहीं एक साल में एक चनोती आए या पचास चनोती आए नंबर कम ज्यादा होने से वो साल खराब नहीं हो जाता भारत का इतिहास ही आपदाओं और चनोतियों पर जीत हासिल कर और ज्यादा निखर कर निकलने का रहा है सेंक्डों वर्सों तक अलग-अलग आकरांताओं ने भारत पर हमला किया उसे संकटों में डाना लोगों को लगता था कि भारत की समरच नहीं नश्ट हो जाएगी भारत की संस्कृती ही सबापत हो जाएगी लेकिन इन संकटों से भारत और भी भव्य होकर सामने आया साथियों हमारी यहां कहा जाता है स्रजन शास्वत है स्रजन दिरंतर है मुझे गीत की कुछ पंक्तिया याद आ रही है यह कल-कल छल-छल बहती क्या कहती गंगा धारा युग-यूग से बहता आता यह पुन्य प्रवाह हमारा उसी गीत में आगे आता है क्या उसको रोक सकेंगे मिटने वाले मिट जाएं कंकड पत्थर की हस्ती क्या बाधा बन कर आए भारत में भी जहां एक तरब बड़े-बड़े संकट आते गए वही सभी बाधाओं को दूर करते हुए अनेकों अनेक स्रजन भी हुए नए साहित्य रचे गए नए अनुसंधान हुए यानि संकट के दोरान भी हर क्षेत्र में स्रजन की प्रक्रिया जारी रही और हमारी संस्कृती पुस्पीत पल्वित होती रही देश आगे बढ़ता ही रहा भारत ने हमेशा संकटों को सभलता की सीडियों में परिवर्तित किया है इसी भावना के साथ हमें आज भी इन सारे संकटों के बीच आगे बढ़ते ही रहना है आप भी इसी विचार से आगे बढ़ेंगे 130 करोड देश वासी आगे बढ़ेंगे तो यही साल देश के लिए नए किर्तिमान बनाने वाला साल साबित होगा इसी साल में देश नए लक्ष प्राप्त करेगा नई उडान भरेगा नई उचाईयों को छूएगा मुझे पुरा विश्वास 130 करोड देश वासीों की शक्ति पर है आप सब पर है इस देश की महान परंपरा पर है मेरे प्यारे देश वासीों संकट चाहे जितना भी बढ़ा हो भारत के संस्कार निश्वार्थ भाव से सेवा की प्रेणा देते हैं भारत ने जिस तरह मुश्किल समय में दुनिया की मदद की उसने आज शान्ति और विकास में भारत की भूमिका को और मजबूत किया है दुनिया ने इस दोरान भारत की विश्व बंदूत्व की भावना को भी महसूस किया है और इसके साथ ही दुनिया ने अपनी संप्रभूता और सीमाओं की रक्षा करने के लिए भारत की ताकत और भारत के कमिटमेंट को भी देखा है। लदाक में भारत की भूमी पर आँख उठा कर देखने वालों को करारा जवाब मिला है। भारत मित्रता निभाना जानता है तो आँख में आँख डाल कर देखना और उचीत जवाब देना भी जानता है। हमारे वीर सैनिकों ने दिखा दिया है कि वो कभी भी मा भारती के गवरों पर आँच नहीं आने जाएंगे। साथियों लदाक में हमारे जो वीर जवान शहीद हुए हैं। उनके शावरिय को पुरा देश नमन कर रहा है, स्रधांजली दे रहा है। पुरा देश उनका कृतग्य है, उनके सामने नतमस्तक है। इन साथियों के परिवारों के तरह ही हर भारतिय इने खोने का दर्द भी अनुहो कर रहा है। अपने वीर सपुतों के बलिदान पर उनके परिजनों में गर्व की जो भावना है, देश के लिए जो जज़वा है, यही तो देश की ताकत है। आपने देखा होगा जिनके बेटे शहीद हुए, वो माता पिता अपने दूसरे बेटों को भी, घर के दूसरे बच्चों को भी सेना में भेजने की बात कर रहे हैं। बिहार के रहने वाले शहीद कुंदरकुबार के पिता जी के शब्द तो कानों में गूंज रहे हैं। वो कह रहे थे, अपने पोतों को भी देश की रक्षा के लिए सेना में भेजूंगा। यही होसला हर शहीद के परिवार का है, वास्तों में इन परिजनों का त्याग पुझनी है, भारत माता की रक्षा के जिस संकल्प से हमारे जवानों ने बलिदान दिया है, उसी संकल्प को हमें भी जीवन का धे बनाना है, हर देश वासी को बनाना है, हमारा हर प्रयास इसी दिशा में होना चाहिए जिससे सीमाओं के रक्षा के लिए देश की ताकत भड़े देश और अधिक सक्षम बने देश आत्मनिरभर बने यही हमारे शहीदों को सच्ची सद्धान ले भी होगी मुझे असम से रजिनी जी ने लिखा है तो उन्होंने पुर्वी लदाक में जो कुछ हुआ वो देखने के बाद एक प्रण लिया है प्रण ये कि वो लोकल ही खरी देंगे इतना ही नहीं लोकल के लिए वो कल भी होगी ऐसे संदेश मुझे देश के हर कौने से आ रहे हैं बहुत से लोग मुझे पत्रा लिख कर बता रहे हैं तो वो इस और बढ़ चले हैं इसी तरह तमिर्णाडू के मदुरई से बोहन रामामूर्थी जी ने लिखा है कि वो भारत को डिफेंस के ख्षेतर में आत्मंदेर भर बनते हुए देखना चाहते हैं साथियों आजादी के पहले हमारा देश डिफेंस सेक्टर में दुनिया के कई देशों से आगे था हमारे यहां अनेको ओर्डिनन्स फेक्टरिया होती थी उस समय कई देश जो हमसे बहुत पीशे थे वो आज हमसे आगे हैं आजादी के बाद डिफेंस सेक्टर में हमें जो प्रयास करने चाहिए थे हमें अपने पुराने अनुभवों का जो लाब उठाना चाहिए था हम उसका लाब नहीं उठा पाए लेकिन आज डिफेंस सेक्टर में टेक्नोलोजी के खेत्र में भारत आगे बढ़ने का निरंतर प्रयास कर रहा है भारत आत्मनिर्भरत आगे तरप कदम बढ़ा रहा है साथियों कोई भी मिशन पीपल्स पार्टिसिपेशन जन्भागिदारी के बीना पूरा नहीं हो सकता सफल नहीं हो सकता इसलिए आत्मनिर्भर भारत की दिशा में एक नागरिक के तोर पर हम सब का संकल्प, समर्पण और सयोग बहुत जरूरी है अनिवारिया है आप लोकल खरीदेंगे, लोकल के लिए वोकल होंगे, तो समझिए आप देश को मजबूत करने में अपनी भूमी का निभा रहे हैं ये भी एक तरह से देश की सेवा ही है आप किसी भी प्रफेशन में हो, हर एक जगह देश सेवा का बहुत स्कोप होता ही है देश की आवशक्ता को समझते हुए, जो भी कार्य करते हैं, वो देश की सेवा ही होती है आपकी यही सेवा देश को कहीं न कहीं मजबूत भी करती है और हमें यह भी याद रखना है, हमारा देश जितना मजबूत होगा दुनिया में शांती की संभावनाए भी उतनी ही मजबूत होगी हमारी यहां कहा जाता है, विद्या विवादाय धनम मदाय विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति ही परिशाम परिपीड नाय खलत से साध हो विप्रितम एतत ग्यानाय दानाय चरक्षणाय अर्थात अगर स्वभाव से दुष्ट है तो विद्या का प्रयोक व्यक्ति विवाद में धन का प्रयोक गमन में और ताकत का प्रयोक दूसरों को तकलीव देने में करता है लेकिन सज्जन की विद्या ज्ञान के लिए धन मदद के लिए और ताकत रक्षा करने के लिए इस्तमाल होती है भारत ने अपनी ताकत हमेशा इसी भावना के साथ इस्तमाल की है भारत का संकल्प है भारत के स्वाबिमान और संप्रभुता की रक्षा भारत का लक्ष है आत्म निर्भर भारत, भारत की परंपरा है भरोसा, मित्रता, भारत का भाव है बंदूता, हम इनी आदर्सों के साथ आगे बढ़ते रहेंगे. मेरे प्यारे देश्वासियों, कोरोना के संकटकाल में देश लोकडाउन से बहार निकल आया है, अब हम अनलोक के दौर में हैं, अनलोक के इस समय में दो बातों पर भावत फोकस कर रहा है, कोरोना को हराना और अर्थ वबस्ता को मजबूत बनाना, उसे ताकत देना. साथियों लोकडाउन से ज़्यादा सतर्क्ता हमें अनलोक के दवरान बरतनी है आपकी सतर्क्ता ही आपको करोना से बचाएगी इस बात को हमेशा याद रखे कि अगर आप मास्क नहीं पहनते हैं दो गज की दुरी का पालन नहीं करते हैं या फिर दूसरी जरूरी सावधानिया नहीं बरते हैं तो आप अपने साथ साथ दूसरों को भी जोखिम में डाल रहे हैं खास तोर पर घर के बच्चों और बुजुर्कों को इसलिए सभी देश्वासियों से मेरा निवेदन है और ये निवेदन में बाहर बाहर करता हूँ और मेरा निवेदन है कि आप लाप परवाही मत बरती हैं अपना भी ख्याल रखिये और दूसरों का भी साथियों अनलोक के दौर में बहुत सी ऐसी चीज़े भी अनलोक हो रही हैं जिन में भारत दसकों से बंधा हुआ था वर्सों से हमारा माइनिंग सेक्टर लॉकडाउन में था कॉमर्शियल आक्षन को मंजूरी देने के एक निर्णे स्थिती को पूरी तरह से बदल दिया है कुछी दिन पहले स्पेस सेक्टर में एक्तिहासिक सुधार किये गए उन सुधारों के जरिये वर्सों से लॉकडाउन में जकड़े इस सेक्टर को आजादी मिली इससे आत्म निर्भर भारत के अभियान को न केवल गती मिलेगी बलकि देश टेक्नोलोजी में भी एडवांस बनेगा अपने कुर्शिक शर्तर को देखें तो इस सेक्टर में भी बहुत सारी चीजें दसकों से लॉकडाउन में फसी थी इस सेक्टर को भी अब अन्लोक कर दिया गया है इससे जहां एक तरफ किसानों को अपनी फसल कहीं पर भी किसी को भी बेचने की आजादी मिली है वहीं दूसरी तरफ उन्हें अधीक रोण मिलना भी सुनिश्चित हुआ है ऐसे अनेक शेत्र हैं जहां हमारा देश इन सब संकटों के बीच एतिहासिक निर्णे लेकर विकास के नए रास्ते खोल रहा है मेरे प्यारे देश वासियों हर महिने हम ऐसी खबरे पढ़ते और देखते हैं जो हमें भावुक कर देती हैं यह हमें इस बात का स्मरण कराती हैं कि कैसे हर भारतिय एक दूसरे की मदद के लिए तत्पर है वह जो कुछ भी कर सकता है उसे करने में जुटा है अरुनाचल प्रदेश की एक ऐसी ही प्रेरक कहानी मुझे मीडिया में पढ़ने को मिली यहां सियां गिले के मिरें गाउं ने वो अनोखा कायर कर दिखाया जो समुचे भारत के लिए एक मिसाल बन रहा है इस गाउं के कई लोग बाहर रहकर नोकरी करते हैं गाउं वालों ने देखा कि कॉरोना महमारी के समय यह सभी अपने गाउं के और लोट रहे हैं ऐसे में गाउं वालों ने पहले से ही गाउं के बाहर क्वारंटीन का इंतजाम करने का फैशला किया उन्होंने आपस में मिलकर गाउं से कुछी दुरी पर 14 अस्थाई जोपडिया बना दी और यह तै किया कि जब गाउं वाले लोट कर आएंगे तो उन्हें इनी जोपडियों में कुछ दिन कारंटीन में रखा जाएगा उन्हों जोपडियों में साउचाले, बिजली, पानी समेत, दैनीक जरूरत की हर तरह की सुविदा उपलब्त कराई गई जाहिर है मिरेम गाउं के लोगों के इस सामुहिक प्रयास और जागुरुता ने सबका ध्यान अपनी और आकरसित कर लिया साथियों हमारी यहां कहा जाता है स्वभावं न जहाति एव सादुहु आपद गतोभी सन करपुरह पावक्स प्रुष्टह सवरभं लबते तरा अर्थात जैसे कपूर आग में तपने पर भी अपनी सुगंद नहीं छोडता वैसे ही अच्छे लोग आपदा में भी अपने गून अपना स्वभाव नहीं छोडते आज हमारे देश की जो स्रम शक्ती है जो स्रमिक साती है वो भी इसका जीता जागता उधारण है आप देखिए इन दिनों हमारे प्रवासी स्रमिकों की ऐसी कितनी ही कहानिया आ रही है जो पुरे देश को प्रेणा दे रही है यूपी के बारा बंकी में गाउं लोटकर आये मज़्दुरों ने कल्यानी नदी का प्राक्रोतिक स्वरुप लोटाने के लिए काम शुरू कर गया नदी का उद्धार होता देख आसपास के किसान आसपास के लोग भी उत्साइथ हैं गाउं में आने के बाद क्वारंटीन सेंटर में रहते हुए हमारे स्रमिक साथ्यों ने जिस तरफ अपने काउशल्य का इस्तमाल करते हुए अपने आसपास के स्थित्यों को बढ़ला है वो अध्भूत है लेकिन साथियो ऐसे कितने ही किस्से कहानिया देश के लाखों गाउं के हैं जो हम तक नहीं पहुँच पाए हैं जैसा हमारे देश का स्वभाव है मुझे विश्वास है साथियो कि आपके गाउं में भी आपके आसपास भी ऐसी अनेग घटनाई घटी होगी अगर आपके ध्यान में ऐसी बात आई है तो आप ऐसी प्रेरग घटना को मुझे जुरू लिखिए संकत के इस समय में इस सकारात्म घटना आए ये कहानिया औरों को भी प्रेणा देगी। मेरे प्यारे जैस्वास्यों कोरोना वाइरस ने निश्चित रुप से हमारे जीवन जीने के तरीकों में बढ़ला उला दिया है। मांग एशिया के अलावा अमेरिका तक में भी बढ़ गई है। पूरी दुनिया का ध्यान इस समय अपनी इम्मुनिटी बढ़ाने पड़ है। और इम्मुनिटी बढ़ाने वाली इन चीजों का समन्द हमारे देश से है। हमें इनकी खासियत विश्व के लोगों को ऐसी सहज और सरल भासं में बतानी चाहिए जिसे वे आसानी जे समझ सकें। और हम एक healthier प्लैनेट बनाने में अपना योगदान दे सकें। मेरे प्यारे देश वासियों, कोरोना जैसा संकट नहीं आया होता, तो शायद जीवन क्या है? जीवन क्यों है? जीवन कैसा है?